नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी यानी NIA की जानिब से कॉन्स्पिरेसी मामले में तीन और लोगों के खिलाफ आज चार्जशीट दायर किया गया है। ये तीन लोग जिनका ताल्लुक ममनुआ जमात Lashkar-e-Taiba से है और इनमें एक जो शख्स हैं वो Pakistani रेजिडेंट हैं और इनके साथ जिनका नाम Habibullah Malik है और इनके साथ साथ आपको मैं बता दूं कि दो और लोग भी इसमें शामिल हैं जिनका नाम Hilal Yaqooob Deva और Musaib Fayaz Baba है। ये दोनों का ताल्लुक जो है Shopian डिस्ट्रिक्ट से है और इनके ख़िलाफ़ NIA ने कॉन्स्पिरेसी मामले के तहत चार्जशीट दायर किया है। और इस statement के हवाले से बताया गया है कि इन पर इल्ज़ाम है कि इन्होंने फ़िज़िकली और साइबर स्पेस यूज़ करते हुए कुछ ममनुआ जमातों के साथ ये कॉन्स्पिरेसी रची थी कि Jammu Kashmir में किस तरीके से जो टेररिज्म है उसको दोबारा रिवाइव किया जाए और यहाँ के अमन अमान और सलामती को नुकसान पहुँचाया जाए। ये इस statement के हवाले से ये रिपोर्ट जो है सामने आई है और इसी के तहत इन तीनों के ख़िलाफ़ चार्जशीट NIA की जानिब से दायर किया गया है।